नमस्कार मित्रों, जय धन्वंतरी। मैं Dr Naveen Gupta आपके समक्ष उपस्थित हूँ एक और आयुर्वेदिक जानकारी के साथ। यहाँ हम मुनक्का के बारे में बात करेंगे। दरअसल मुनक्का अंगूर का ही सूखा हुआ रूप है। बड़े आकार के अंगूर सूखने पर मुनक्का या Drakhsa कहलाते हैं और छोटे आकार के अंगूर सूखने पर किशमिश कहलाते हैं। मुनक्का खून की कमी को दूर करती है, कमजोरी को दूर करती है, कब्ज का नाश करती है, शरीर की बढ़ी हुई रुक्षता को दूर करती है। मुनक्का धातुओं की वृद्धि कर शरीर को रष्ट-पुष्ट व बलवान बनाने में काफ़ी लाभदायक है। यदि बुखार आदि के कारण मुंह का स्वाद बिगड़ गया है तो मुनक्का पर थोड़ा सा काला नमक बुरक कर बार बार खाने से मुंह का स्वाद सुधरने लगता है। एनीमिया अर्थात खून की कमी होने पर रोज़ रात को सोते समय 10 से 15 मुनक्का पानी में गला दें और सुबह उठकर बीजों को निकालकर मुनक्का को अच्छी तरह से चबाकर खा लें तो बचा हुआ पानी पी जाएं। ऐसा नियमित रूप से करते रहने से खून की कमी दूर हो जाती है। मुनक्का को इसी तरह पानी या दूध में गलाकर या दूध में उबालकर नियमित रूप से प्रयोग करते रहने से पेट की कब्ज दूर होने लगती है। इससे पखाना साफ आने लगता है व भूख भी खुलकर लगने लगती है और धीरे धीरे शरीर में तरावट आकर शरीर की कमजोरी दूर होने लगती है। जिन लोगों की पाचन शक्ति मजबूत हो वे मुनक्का सीधे खा सकते हैं, पर जिनकी पचावट कमज़ोर है वे लोग इसे पानी में गलाकर खाएं तो उचित रहेगा। अम्लपित्त यानी हाइपर एसिडिटी की स्थिति में 10 ग्राम मुनक्का के साथ 10 ग्राम सौंफ को एक गिलास पानी में रात भर भिगोकर रख दें और सुबह मिश्री मिलाकर मसल छानकर पीने से काफ़ी आराम होता है। सूखी खांसी की स्थिति में मुनक्का को मिश्री के साथ मुंह में रखकर चूसने से राहत मिलती है। मुनक्का से प्रसिद्ध आयुर्वेदिक योग द्राक्षासव, द्राक्षारिष्ट, द्राक्षावलेह आदि बनाए जाते हैं जो बाजार में आसानी से उपलब्ध हैं। आशा करता हूं मित्रों आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।